शिरी कृष्ण कहते हैं जिसे डर नहीं आपको खोने का वो क्या अफसोस करेगा आपके होने या फिर ना होने का जो नहीं है आपके पास वो ख्वाब है लेकिन जो है वो लाजवाब है इसलिए जो है उस पर ध्यान दो मीठा जूट बोलने से अच्छा है कडवा सच बोल दिया जाए जिससे आपको सचे दुश्मन जरूर मिलेंगे लेकिन जूटे दोस्त नहीं इन चार लोगों से हमेशा दूर रहना पहला जो आपसे बार बार जूट बोलते हो दूसरा जो आपकी इज़त ना करते हो तीसरा जो आपका बहुत इस्तेमाल करते हो और चौथा जो आपको बार बार नीचे गिराने की कोशिश करते हो जब कोई दिल दुखाए तो बहतर है हम चुप हो जाए क्योंकि जिन ही हम जवाब नहीं देते उन्हें तो फिर वक्त ही जवाब देता है जितना शांत रहोगे उतनी ही अपने आपको मजबूत पाऊगे क्योंकि लोहा ठंडा होने पर ही मजबूत होता है